नमस्कार, मैं Sonal और आज हम बनाने वाले हैं एक बिल्कुल नई और बहुत ही एडिक्टिव रेसिपी। नॉर्मल नमक पारे तो हम सभी खाते हैं, इसलिए आज हम थोड़ा डिफरेंट बनाएंगे। एक पैन में थोड़ा तेल गरम कर लीजिए, उसमें बारीक कटा धनिया डाल लीजिए। इसे तेज आंच पर कुछ देर पकाइए और इसमें नमक डाल लीजिए। धनिया को तब तक पकाना है जब तक उसका सारा मॉइस्चर न चला जाए। धनिया को लगातार चलाते रहिएगा ताकि वो जल ना जाए, वरना कड़वा टेस्ट आएगा। एक बोल में थोड़ा मैदा ले लीजिए और उसमें डाल लीजिए स्वाद अनुसार नमक। नमक पारे हैं तो थोड़ा ठीक ही डालिएगा। मसल कर अजवाइन डालिए, चिली फ्लेक्स डाल लीजिए, कुटा हुआ साबुत धनिया डाल लीजिए, बहुत सारा लहसुन और पका हुआ धनिया। अब अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा तेल और डाल लीजिए और अब इस तेल को भी आटे में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मोइन चेक करने के लिए आटे को मुट्ठी में दबा के देखिए, अगर वो बंधा रहता है मतलब ठीक है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका आटा लगा लीजिए, ना ही ज़्यादा टाइट ना ही ज़्यादा सॉफ्ट। अब जिस तरह से मैंने video में दिखाया है वैसे एक रोटी बना लें और जिस तरह से मैंने लेयर्स दिखाई है वैसे बना लीजिए। ये जो पेस्ट मैं लगा रही हूँ ये है रूम टेम्परेचर घी और कॉर्नफ्लावर। ध्यान से देखिए, मैंने हर फोल्ड के बाद में थोड़ा पेस्ट लगाया है और थोड़ा सूखा आटा लगाया है। इस प्रोसेस को मैंने कम से कम दो बार तो किया है। इससे हमारी जो mathri है ना उसमें लेयर्स आएंगी। इस सेम mathri की रेसिपी को आप अलग अलग फ्लेवर्स में भी ट्राई कर सकते हैं, बस इंग्रेडिएंट्स चेंज करने हैं, बाकी पूरा प्रोसेस बिल्कुल सेम रहेगा। अगर आप मेरी बनाई और भी नई रेसिपीज ट्राई करना चाहते हैं तो ऊपर लगे कार्ड पर क्लिक कीजिए। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए ना तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब इस mathri को पराठे के जैसे रोल कर लीजिए और इक्वल पीसेस में कट कर लीजिए। Mathri के एंड को अच्छे से सील करें ताकि वो फ्राई करते समय खुल ना जाए। अब इन सभी लेयर्ड mathri को इसी तरह से तैयार करके साइड में रख लीजिए। अब हम बहुत ही इजी और झटपट तरह से mathri तैयार करेंगे। आप देखिएगा जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो बिल्कुल जैसे दुकान पे नहीं मिलती है वैसी mathri लगेगी। देखिए कितना ईजी तरीका है ये। अब एक कढ़ाई में फ्राई करने के लिए तेल गर्म कर लीजिए। ऑयल चेक करने के लिए थोड़ा आटा डाल के देखिए, अगर वो बबल करके फ्लोट करने लगे मतलब फ्राई करने के लिए बिल्कुल ठीक है। अब हमारी तैयार की हुई सभी मछलियों को हम धीरे धीरे फ्राई कर लेंगे। Mathri को धीमी आंच पे फ्राई करें। देखिए हमारी mathri में कितनी सुंदर लेयर्स आई है। आप घर पर बनाकर खिलाइएगा, देखना सबको पसंद आएगी। लेयर्ड NIMKI में मेहनत तो है पर no doubt results worth it है। ये दिखने में तो अच्छी है ही पर टेस्ट में भी बहुत अच्छी है। और देखिए कितनी crispy भी है। और ये लेयर्स वाली देखिए, इसमें हमने पेस्ट लगाया था ना घी का, इसलिए वो खस्ता बनी है। मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन है, अगर आप इन दोनों मछलियों को एक साथ बनाएंगे ना तो आपको लेयर्ड वाली ज़्यादा पसंद आएगी। बाय।